हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है simple and unique kitchen में। मेरा नाम है शालिनी। आज मैं बनाऊंगी suji ki idli. सूजी की idli दो तरीके से बनाई जाती है, दही से और नींबू से। मैं सूजी की idli नींबू से बनाऊंगी क्योंकि नींबू से बनी idli बहुत ही लाइट रहती है। तो आइए नींबू की idli बनाना शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए ढाई सौ ग्राम सूजी, दो टेबलस्पून नींबू का रस, एक टेबलस्पून नमक, वन फोर टेबलस्पून इनो की ज़रूरत है। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें सूजी को निकालेंगे। अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे, नमक डालेंगे और इन्हें मिक्स करेंगे। अब हम इसमें एक से डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे। हमें इसमें इतना पानी डालना होता है कि हमारी सूजी का जो घोल है वो थोड़ा पतला बनकर तैयार हो, क्योंकि हमारी सूजी आगे फूलती है तो इससे हमारा घोल जब हम idli बनाना स्टार्ट करेंगे तो वो अच्छे से सेट हो जाता है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमें इसका घोल कितना पतला रखना है और किस हिसाब से बनाना है। ये हमारा घोल बनकर तैयार है। हमें इसे अच्छे से चलाते हुए रखना है। अब हम इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे कि हमारी सूजी सेट हो जाएगी। पंद्रह मिनट बाद हमारी सूजी सेट हो गई है। हम इसे चलाते हुए देखेंगे कि हमारा घोल बनकर तैयार है। हम इसे अच्छे से चलाएंगे। अब हम idli बनाने का स्टैंड गैस पर रखेंगे और उसमें पानी डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है हम इसमें इनो डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और हमें जिसमें idli बनानी है, idli बनाने के स्टैंड में हल्का हल्का ऑयल लगाएंगे, जिससे कि हमारी जब idli बनकर तैयार हो तो वो आसानी से निकल जाए। अब हम इसमें idli का घोल भरेंगे। नींबू की idli बहुत ही लाइट रहती है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे घर पे जरूर ट्राई करें। हम इसे घोल भर लेंगे। अब हम इन्हें idli के स्टैंड में रखेंगे और दस से पंद्रह मिनट के लिए गैस पर पकाएंगे। पंद्रह मिनट बाद गैस बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए ढककर रखेंगे। पाँच मिनट बाद हम idli को बाहर निकाल के रखेंगे ताकि हमारी idli ठंडी हो सके और पाँच मिनट के लिए ठंडी होने देंगे। पाँच मिनट बाद हमारी idli ठंडी हो गई है। अब हम इन्हें नाइफ की मदद से निकाल लेंगे और इन्हें प्लेट में रखेंगे। हमें नाइफ की मदद से idli को निकालना है ताकि हमारी idli साबुत ही बाहर निकल के आए, वो टूटे ना। और आप देख सकते हैं कि हमारी idli कितनी सॉफ्ट बनी है। इसी तरीके से हम बाकी इडलियां बना लेंगे और हमारी idli बनकर तैयार है। अब हम इन्हें सर्व करेंगे।
उम्मीद करती हूँ आपको ये Recipe अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स, नींबू से बने idli आप जरूर ट्राई करें क्योंकि ये खाने में बहुत लाइट रहती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन को प्रेस करें। धन्यवाद।